Hello friends, welcome to my YouTube channel. और आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं type test operator के बारे में। इससे पहले हमने देखा था कि ऑपरेटर्स का यूज़ और अर्थमेटिक ऑपरेटर्स का यूज़ कैसे होता है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो में। यहाँ हम लिख लेते हैं where name equals to Amar and where number is ten और प्रिंट करते हैं नेम is string. और यहाँ पे एक और लिख देते हैं प्रिंट नंबर is integer. तो आउटपुट में हमें ट्रू एंड ट्रू शो होगा। अब यहाँ हम नंबर में स्ट्रिंग लिख देते हैं तो आउटपुट में हमें फॉल्स शो होगा, क्योंकि जो नंबर है वो स्ट्रिंग टाइप का नहीं है। इसको हमको मैं कमेंट कर देती हूँ और कॉपी करते हैं और यहाँ लिखते हैं नेम is not string और नंबर is not integer और रन करते हैं तो आउटपुट में हमारे पास क्या होगा, फॉल्स एंड फॉल्स शो होगा। तो इसको भी करते हैं कमेंट और कुछ आगे और ऑपरेटर्स के बारे में जान लेते हैं, जैसे Uh, कुछ असाइनमेंट ऑपरेटर्स के बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ लिख देते हैं where ने n equals to ten and n plus equals to five और प्रिंट करते हैं एन को और रन करते हैं तो आउटपुट में हमारे पास फिफ्टीन शो होगा। और कुछ और एग्जाम्पल दे, दे, देखते हैं, जैसे n multiply equals to five और n minus equals to five और प्रिंट करते हैं तो एन को, तो यहाँ आउटपुट में हमें सेवनटीन शो होगा। और एक और एन ये n multiply equals to five को हम प्रिंट करते हैं प्रिंट एन, तो आउटपुट में शो होगा फिफ्टीन और सेवेंटी फाइव और सेवेंटी। ये हो गया हमारा आउटपुट। अब हम एक और तरीके से यहाँ पे इसको दूसरे तरीके से लिख के देखते हैं। तो यहाँ लिख देते हैं n equals to n plus five, तो आउटपुट में सेम जो वैल्यू है वो शो होगी, बस लिखने का जो तरीका है वो चेंज हो जाएगा। अब ये मल्टीपल वाले कोड को हम कमेंट कर देते हैं और रन करते हैं तो आउटपुट में हमारे पास होगा फिफ्टीन और टेन शो होगा। अब इस पूरे कोड को हम करते हैं कमेंट और कुछ और ऑपरेटर्स के बारे में जानते हैं, जैसे कंडीशनल ऑपरेटर्स एक्सप्रेशंस के बारे में। यहाँ लिखते हैं where is hyphen login equals to true और इसका सिंटेक्स लिख लेते हैं तो जहाँ ताकि आपको जानने में आसानी होगी। तो यहाँ कमेंट में लिख देते हैं कंडीशन और क्वेश्चन मार्क और एक्सप्रेशन वन और यहाँ लिख देते हैं कॉलन एक्सप्रेशन टू। फिर इसमें लिखते हैं where user equals to is hyphen login question mark और अमर और यहाँ लिख देते हैं अपने कॉलन गेस्ट और फिर प्रिंट करते हैं तो यूज तो यूजर जो है उसका आउटपुट हमें अमर शो होगा। और कंडीशन में चेक करते हैं कि यूजर के पास कोई वैल्यू होगी तो उसके वैल्यू को प्रिंट करेगा, अदरवाइज वो गेस्ट को प्रिंट करेगा। जैसे अमर अगर इस इस लॉगिन में फॉल्स देंगे तो हमारे पास गेस्ट जो वो प्रिंट होगा। ये हो गए हमारे कुछ ऑपरेटर्स और अब हम कुछ और ऑपरेटर्स के बारे में जानेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.